C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्त है दस्वी कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठे पुस्तक गुलजारे उर्दू भाग दो पेश है दस्वी जमात के लिए उर्दू की मौविन दर्सी किताब गुलजारे उर्दू अप रस्तुत है गुलजारे उर्दू भाग दो का पांचमा पाठ देवेंद्र सत्यार्थी सन 1927 में तालीम अधूरी छोड़ दी और हिंदुस्तान के मुक्तलिफ इलाकों में जगा जगा घुमकर उन्होंने हजारों लोगी जमा किये। कुछ आर्से तक देहली में इंडियन फार्मिंग की इदारत की। सन 1948 से 1956 तक आजकल हिंदी के मुदीर रहे। सन 1976 में उन्हें पदम श्री के एजास से नवाजा गया। उनका इंतिकाल देहली में हुआ। देवेंद्र सत्यार्थी की पहली उर्दू कहानी और बांसुरी बश्ती रही लाहोर के मशूर रिसाले अद्बे लतीफ में शाय हुई। नए देवता और बांसुरी बश्ती रही और चाय का रंग उनके उर्दू अफसानों के मजमुए है। इनके इलावा धर्थी गाती है, मैं हूँ खाना बदोश और गायजा हिंदूस्तान लोग गीतों के मजमुए है। देवेंद्र सत्यार्थी ने उर्दू के इलावा हिंदी और पंजाबी में भी इल्मी और अदबी सर्माया छोड़ा है। उनके अफसानों की बुनियाद देव मालाओं और लोग गीतों पर है। सफा नंबर 38 अफसाना अन्न देवता, अफसाना निगार, देवेंद्र सत्यार्थी आए अब सुनते हैं देवेंद्र सत्यार्थी का अफसाना अन्न देवता तब अन्न देव ब्रह्मा के पास रहता था, एक दिन ब्रह्मा ने कहा, ओ भले देवता, धर्टी पर क्यों नहीं चला जाता? इन अलफास के साथ चिन्दू ने अपनी दिल पसंद कहानी शुरू की गोड़ों को ऐसी बीसियों कहानिया याद हैं, वो जंगल के आत्मी हैं और ठीक जंगल के दरख्तों की तरहा उनकी जड़ें धर्ती में गहरी चली गई हैं मगर वो गरीब हैं, भूग के पैदाईशी आदी चिन्दू को देख कर मुझे ये कुमान हुआ कि वो भी एक देवता है जो धर्ती के बासियों को अन्य देव की कहानी सुनाने के लिए आनिकला है गहरी तारी की चाई हुई थी अलाव की रोश्नी में बगल की पकडंडी किसी जवान की मांग मालूम होती थी घूम फिर कर मेरी निगाहा चिन्तू के जुर्यों वाले चेहरे पर जम जाती कहानी जारी रही देवता धर्ती पर खड़ा था पर वो बहुत नूचा था बारा आदमी एक दूसरे के कंधों पर खड़े होते तब जाकर वो उसके सर को छू सकते एक दिन ब्रह्मा ने संदेज भेजा ये तो बहुत कठिन है अरे भले देवता तुझे छोटा होना होगा आदमी का आराम तो देखना होगा देवता आधा रह गया पर ब्रह्मा की तसल्ली ना हुई आदमी की मुश्किल अभी पूरी तरह हल ना हुई थी उसने फिर संदेज भेजा और देवता एक चौथाई रह गया अब सिर्फ तीन आदमी एक दूसरे के कंधों पर खड़े होकर उसके सर को चूँ सकते थे फिर आदमी खुद बोला तुम अभी उचे हो मेरे देवता अन्न देव और भी जोटा हो गया अब वो आदमी के सीने तक आने लगा फिर जब वो कमर तक रह गया तो आदमी बहुत खुश हुआ उसके जिसम से बाले फूट रही थी मालूम होता था के सुने का पेड़ खड़ा है आदमी ने उसे चिन जोड़ा और बाले धर्टी पर आगिरी मैंने सुचा और सब देवताओं के मंदिर है मगर अन्न देव वो खेतों का कदीमी सरपरस्त खुले खेतों में रहता है जहां हर साल धान उकता है नए दानों में दूध पैदा होता है हल्दी बोली सुना है अब तो देवता धर्टी के बीचों बीच कहीं पाताल की तरफ चला गया है चिन्तु ने फटी-फटी आँखों से अपनी बीवी की तरफ देखा ऐसा भयानक काल उसने अपनी जिन्दगी में पहली बार देखा था धर्टी बंजर हो गई थी साल के साल हल्दी अन्य देव की मन्नत मानती थी एक हल्दी पर ही बस नहीं हर एक गौंड औरत ये मन्नत मानना जरूरी समझती है मगर इस साल देवता ने एक ना सुनी किस बात ने देवता को नारास कर दिया गुस्सा तो और देवताओं को भी आता है मगर अन्न देव को तो गुस्सन नहीं करना चाहिए हल्दी की गोद में तीन माह का बच्चा था मैंने उसे अपनी गोद में ले लिया उसका रंग अपने बाप से कम सावला था उसे देखकर मुझे ताजा पहाडी शहत का रंग यादा रहा था हल्दी बोली है, अन्न देव ने मेरी कोख हरी की और वो भी भूक में और लाचारी में बच्चा मुस्कुराता तो हल्दी को ये ख्याल आता कि देवता उसकी आँखों में अपनी मुस्कुराहट डाल रहा है पर इसका मतलब देवता मजाग तो नहीं करता फिर उसके दिल में गुस्सा भड़ा कुटता है, अन्न देव ने मेरी कोख हरी की और वो भी भूक में और लाचारी में क्या करें? बच्चा मुस्कुराता तो हल्दी को ये ख्याल आता कि देवता उसकी आँखों में अपनी मुस्कुराहट डाल रहा है पर उसका मतलब देवता मजाग तो नहीं करता फिर उसके दिल में गुस्सा भड़ा कुटता देवता आत्मी को भूकों भी मारता है और मजाग उड़ा कर उसका दिल भी जलाता है चिंतु बोला इसकी कहानी जो मैं आज की तरह सौ सो बार सुना चुका हूँ अब तो मुझे निरी गप मालुम होती है हल्दी ये ना जानती थी कि चिंतु का तंज बहुत हद तक सथी ही है ये वो भी समझने लगी थी कि देवता रोज रोज के पाप नाटक से नाराज हो गया है अजी अन्य देव को नहीं मानते पर भगवान को तो मानूगे अरे मेरा दिल तो तेरे भगवान को भी ना माने कहां है इसके मेग राज और कहां सो रहा है वो खुद एक बून भी तो नहीं बरस्ती देवता से डड़ना चाहिए और भगवान से भी चिंतु ने संभल कर जवाब दिया अहां जरूर डरना चाहिए और अब तक हम डरते ही रहे हैं हम अब आएना सीधे रस्ते पर जब मैं छूटी थी तो माने कहा था देवता के गुसे से सदा बचो अरी कहा तो मेरी माने भी कुछ ऐसा ही था पर कब तलक लगा रहेगा ये डर बोल हल्दी देवता फिर खुश होगा और फिर लहराएगा वही प्यारा प्यारा धान काल में पैदा हुए बच्चे की तरफ देखते हुए मैं सोचने लगा इतना बड़ा पाप क्या होगा के इतना बड़ा देवता भी आत्मी को माफ नहीं कर सकता काल ने हल्दी की सारी सुन्दर्ता चीन ली थी चिंतु भी अब अपनी बाहर को भूल रहा था दरखत अब भी खड़ा था मगर टहनिया पुरानी हो गई थी और नई कोपलें नजर नहीं आती थी सफ़ा नंबर चालीज हल्दी का बच्चा मेरी गोद में रोने लगा उसे लेते हुए उसने सहमी हुई निगाह से अपने खाविंद की तरफ देखा बोली ये काल कब जाएगा जब हम मर जाएंगे और ना जाने ये तब भी ना जाए ये कनकी और कूदू धान की तरह पानी नहीं मांगते ये भी ना उगे होते ये कनकी अच्छा वो चावल की बात कर रहे है और कूदू ये कनकी और कूदू धान की तरह पानी नहीं मांगते अरे ये भी ना उगे होते तो हम कब के भूके मर गए होते इन्होंने ही तो हमारी लाज रख ली हमारी भी और हमारी देवता की भी अरे देवता का बस चलता तो इन्हें भी उगने से रोक देता अजी ऐसा ना बोलो पाप लगेगा अरी मैं कब कहता हूँ पाप ना हो हो सौ बार हो ना ना है दया कैसी बाते करते हो पाप से डरो और देवता के गुसे से भी मैंने बीच बचाव करते हुए कहा देखो भई, दोस्त तो सबादमी का है देवता तो सदा निर्दोस होता है और नहीं तो क्या, कपसे इन्हें यही समझा रही हो रात गमसदा औरत की तरह पड़ी थी दूर से किसी खोनी दरिंदे की दाढ़ गुजी चिंतु बोला इन भूके शेरों और रीचों को अन देव मिल जाए तो वो उसे कच्चा ही खा जाएं विसाखु के घर रुपे आए तो हल्दी उसे बधाई देने आई हजी बधाई हो विप्ता में पच्चीज भी पांच सो होवे है रामू सदा सुखी रहे अन देव से तो रामू ही अच्छा निकला चिन्तु बोला अरे यार छोड़ इस अन देव की बात हल्दी ने अपने खाविंद को सर से पाउं तक देखा इस तंज से उसे चिड़ थी देखो जी देव था कितना भी बुरा क्यों न हो जाए आदमी को तो अपना दिल ठीक रखना चाहिए अपने बोल बचन संभालने चाहिए गुस्से में जली भुनी हल्दी अपनी जोपड़ी की दरफ चलती बैठे रहो यहीं बेसाखु ने फिर कैकहा लगाया वाँ भई वाँ अब भी अन्यदेव का पीछा नहीं छोड़ती चिन्तु बोला अरे जपने दोसे अन्यदेव की माला रामो बंबई में था चिन्तु सोचने लगा काश उसका भी भाई वहां होता और पच्चीस रुपे नहीं तो पांच ही भीज देता बिसाखु ने पोस्ट मैन को एक दुवन्नी दे दी थी मगर उसे इस बात का अफसोसी रहा बार बार वो अपनी नख्टी किंता और हर बार देखता कि उसके पास चौबीस रुपे चौदा आने हैं पच्चीस रुपे नहीं जोपनी में वापस आया तो चिंतु ने हल्दी को बेहोश पाया उसने उसे चिंजोडा अरे हल्दी ये देखो सोई पड़ी है अरे हल्दी ए हल्दी अरे रसोई के भी कोई फिकर है या नहीं अरे अब सो नहीं हल्दी उठना अरे देख दो पहट तो ढल गई उस वक्त अगर खुद अनदेव भी उसे जिंजोडते तो होश आने के लिए उसे कुछ देर जरूर लगती थोड़ी देर बाद हल्दी ने अपने सिरहाने बैठे खाविंद की तरफ घूर कर देखा चिंतु बोला अरे आग जलाओ हल्दी आग जलाओ अरे देखती नहीं हो भूग से जान निकली जा रही है क्या पकाऊं अपना सिर चिंतु ने डड़ते ड़ते साथ आने हल्दी की हतेली पर रख दिये और उसके चेहरे की तरफ देख कर बोला ये बिसाकु ने दिये हैं हल्दी और मैं सच कहता हूँ मैंनों उसे मांगे नहीं थे अच्छा? हल्दी शक भरी निकाहों से चिंतु की तरफ देखने लगी क्या आत्मी गरीबी में इतना गिर जाता है? मगर चिंतु के चेहरे से साफ पता चलता था कि उसने मागने की जलील हरकत नहीं की थी और फिर जब एक एक करके सब के सब पैसे गिनें तो उसकी आँखें डब डबा आई चार रोज दाल भात का खर्च और चल जाएगा शुकर है अन्यदेव का लाख लाख शुकर है अन्यदेव का ये बैसाखु का? जी अन्यदेव का जिसने बैसाखु भाई के दिल में ये प्रेम भाव पैदा किया चिन्तू का चेहरा देखकर हल्दी को सूखे पत्ते का ध्यान आया जो टैनी से लगा रहना चाहता हो दूर एक बदली की तरफ देखती हुई बोली काश, काश बूंधा बांदी हो जाए मगर तेज हवा बदली को उड़ा ले गई और धर्टी बारिश के लिए बराबर तरस्ती रही काल ने जिन्दगी का सबलुथ बरबाद कर दिया था मालूम होता था जैसे धर्टी रो देगी मगर आसों से तो सूखे धानों को पानी नहीं मिलता अन देव को ये शरारत कैसे सूची माल लिया कि वो खुद किसी वजह से किसानों पर नाराज हो गया है मगर बादलों का तो किसानों ने कुछ नहीं बिगाड़ा था वो क्यों नहीं घिराते, क्यों नहीं बरसते काश वो देवता की तरफदारी करने से इंकार करते हैं चार एक छोटा सा गाउं है उस रोज यहां दो तीन सो गोंड जमा हुए भटके सहब और मुणशी जी धान बांट रहे थे अपने हिस्से का धान पा कर हर कोई देवता की जय मनाता अन्य देव की जय हो अन्य देव की जैए हो चिंतु गाउं की पंचायत का दाया बाजू था धान बाटने में वो मदद दे रहा था लोग उसकी तरफ एहसान मंदाना निगाहों से देखते और वो महसूस करता कि वो भी एक जरूरी आत्मी है मगर लोग देवता की जैजेकार क्यों मनाते हैं कहां है वो खुद भी शायद देवता है और शायद अन्य देव से कहीं ज्यादा है हल्दी ने सूचा कि ये धान शायद अन्य देव ने भीजा है उसे दुखियारे गोंडों का ख्याल तो जरूर है मगर जब उसने भटकेस सहब और मुंशी जी को हल्वा उडाते देखा तो वो किसी गहरी सोच में डूप गई पहले तो उसके जी में आई कि हल्वे का ख्याल अब आके न बढ़े पर ये ख्याल बादल की तरह उसके जहन पर फैलता चला गया लेकिन कहत सभा से मिला हुआ धान कितने दिन चलता चिंतू के चेहरे पर मौत की धुंदली परचाईयां नजर आती थी मगर वो देवता से न डरता था कभी कभी घुटनों के बल बैठा घंटों गैट शयूरी तोर पर गालियां दिया करता मैंने समझा के वो पागल हो चला है दो-चार बार मैंने उसे रोका भी मगर ये मेरे बस की बात ना थी वो देवता को अपने दिल से निकाल देना चाहता था मगर देवता की जड़ें उसके जस्पों में गहरी चली गई थी एक दिन चिन्तू बहुत सवेरे उट बैठा और बोला देवता अब धनवानों का हो गया है पापी देवता अरी मैं तो ना मानूं ऐसे देवता को पर नहीं मेरा देवता तो सबका है अरे सबका है अरी पगली ये सब ग्यान जूटा है तेरा पर देवता तो जूटा नहीं है अरे तो क्या वो बहुत सच्चा है है अगर सच्चा है तो बर्खा क्यों नहीं होती देखो जी देवता को बुरा कहने से दोस होवे है अरे हजार बार हो और वो अब हमारे खेतों में क्यों आएगा वो धनवानों की होरी कचवरी खाने लगा है निर्धन कोंडों की अब उससे क्या परवा है सफा नंबर तैंतालीज चिन्तु की नुक्ता चीनी हल्दी के मन में गम खोल रही थी उसने जोपड़ी की दिवार से टेक लगा ली और धीरे धीरे अच्छे वक्तों को याद करने लगी जब भूग का भयानक मुँ कभी इतना ना खुला था वो खुशी फिर लोटेगी देवता फिर खेतों में आएगा उसकी मुस्कराहट फिर नए दानों में दूद भर देगी उसके मन में अजब कश्मकश जारी थी देवता और पापी नए-ने-ने ऐसा नहीं हो सकता नहीं तो अरे वो बाहर चला गया तो क्या हुआ कभी तो उससे याद आएगी कभी तो वापस आएगा देवता पापी नहीं हो सकता नहीं, नहीं, अब देखो जी, सच मानो, देवता फिर आएगा यहाँ, हाँ, अरी अब बस भी कर, तेरा देवता कोई साप थोड़ी है, जो तेरी बीन सुनकर भागा चला आएगा यहाँ, उस दिन रामो बंबई से लौट आया, उसे देखकर हल्दी की आँखों को एक नई जबान मिल गई, वो बोली, रामो भाई, और सुनाओ, बंबई में देवता को तुमने तो देखा होगा ना, रामो खामोश रहा, मेरा ख्याल था के रामो ने बंबई में मजदूर सभा की तक्रीरे सुन लखी होंगी, और वो साफ साफ कह देगा, के अन्न आदमी आप उप जाता है, अपने लहू से, अपने पसीने से, अगर आदमी, आदमी का लहू चूसना छोड़ दे, तो आज ही संसार की काया पलट जाए, काल तो पहले से पढ़ते आए हैं, बड़े बड़े भयानक काल, मगर अब सर्मायादार, रोज-रोज किसानों और मस्तोरों का लहू चूसते हैं, और गरीबों के लिए, अब सदा ही काल पड़ा रहता है, और ये काल, छूमंतर से नहीं जाने का, इसके लिए तो सारे सबाज को जिन जोडने की जरूरत है, हल्दी फिर बोली, और वहां बंबई में, देवता को रत्ती भर भी कष्ट ना होता होगा, है ना, है ना रामु भाया, बोलते क्यों नहीं हो रामु भाया, बताओ ना, रामु के चेहरे पर मुस्कुराहट पैदा होने के फॉरण बाद किसी कदर संजीत की में बदल गई, वो बोला, हाँ हल्दी, अन्य देव अब बंबई के महलों में रहता है, रुपियों में खेलता है, बंबई में, हाँ, हल्दी कुछ न बोली, शायद वो उनके मुतालिक सोचने लगी, जब रेल इधरा निकली थी, और अन्य देव पहली गाड़ी से बंबई चला गया था, आंसू की एक बूंध जो हल्दी की आँख में अटकी हुई थी, उसके गाल पर टपक पड़ी, बड़े आसमान पर बादल जमा हो रहे थे, मैंने कहा, आज जरूर धर्टी पर पानी बरसेगा, हल्दी खामोशी से अपने बच्चे को थपकने लगी, शायद वो सोच रही थी, क्या हुआ, क्या हुआ, अगर देवता को वहाँ सुन्धरियां मिल जाती हैं, कभी तो उसे घर की याद सताएगी ही, और फिर वो आप ही आप इधर चलाएगा, हाँ, चलाएगा, देवेंद्र सत्यार्थी, सफ़ा नंबर चवालीस, मश्क, सवालों के जवाब लिखिए, सवाल नंबर एक, ब्रह्मा ने अन देवता को क्या संदेश यानि पैगाम भेजा, सवाल नंबर दो, शिन्तु अन देवता से नाराज क्यों रहता था, सवाल नंबर तीन, मुसन्निफ ने कहानी के आखरी हिस्से में, काल का जिम्मेदार किस से ठहराया है और क्यों, इसी के साथ ही ये सबक खत्म हुआ, गुलजार अर्दू भाग दो का पांचवा पार्ट यहां समाप्थ हुआ, इसके बाद पार्ट छेह आता है, प्रस्तुती, C-I-E-T, N-C-E-R-T